Hello friends, मैं हूं अजीत शेख, आप देख रहे हैं movies talk show channel, जिस पर आज मैं review करने वाला हूं sonyliv पर बनाई गई एक और कंटेंट की series rocket boys को, जिस सीरीज का मैं बहुत ही बेसब्री से वेट कर रहा था, क्योंकि इस सीरीज के टीजर ने एक ऐसा समा बांध दिया था जिसके बाद से सीरीज का वेट इस टीजर को देखने वाले हर एक फैंस बहुत बेसब्री से कर रहे थे। और फिर ट्रेलर में भी वैसी ही उम्मीद दिखाकर इस सीरीज ने अपनी हाइप ऑलरेडी बना रखी थी। साथ ही साथ जो कुछ डाउट्स थे वो अब इस सीरीज को देखकर पूरी तरीके से क्लियर हो चुके हैं। और नो डाउट sonyliv वालों की तरफ से हर बार कंटेंट के मामले में बहुत कुछ ट्राई किया जाता है और ये सीरीज भी एक ऐसी इंपॉर्टेंट सीरीज है जिसे आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। लेकिन उसके साथ कई सारी कंडीशंस भी जुड़ी हुई है, यानी कि डिफरेंट टाइप के ऑडियंस, जिनमें डेफिनेटली ये सीरीज मैं इंट्रो के पहले ही क्लियर कर देता हूँ कि मासेस ऑडियंस को बिल्कुल भी ध्यान में रखकर नहीं बनाई गई, जो कि एक अनफॉर्चुनेट तो है ही। लेकिन जो भी हो, सीरीज की डिमांड इसके मेकर्स से पूरी तरीके से ऑनेस्ट रहने की करती है, जिस ऑनेस्टी के साथ मेकर्स ने अपना काम अच्छा तो किया ही है, जिन सारी की सारी डिटेल्स पर इंट्रो के बाद बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आ जाए कहानी पर, तो ये कहानी इंडिया के दो ऐसे इंपॉर्टेंट पर्सन पर बात करती है जिनका नाम इतिहास में अमर है, जिनमें से एक है होमी जहांगीर भाभा, जिन्हें उनके नाम के अलावा फादर ऑफ द न्यूक्लियर भी कहा जाता है, जिसकी शुरुआत उनसे हुई थी। और दूसरा नाम डॉक्टर विक्रम साराभाई का है, जिन्हें father of the Indian space भी कहा जाता है। यानी कि दोनों ही अपनी फील्ड में एक दिग्गज साइंटिस्ट है, वो भी इंडिया के एक ऐसे दौर में जिस वक्त इंडिया की शुरुआत न्यू इंडिया के नाम से भी हुई थी। और फिर उसके बाद मुसीबत यानी कि वॉर की टेंशन जो चाइना से चल रही थी, उसकी भी डिटेल इस सीरीज में डाली गई है। बाकी प्री इंडिपेंडेंट और पोस्ट इंडिपेंडेंट का भी एरा हमें इस सीरीज में देखने मिलता है, जो दोनों ही टाइम पीरियड इंडिया की गुलामी और आजादी का समय दिखाता है, जिसमें रिसर्च बहुत ही ज्यादा तगड़ी है, जिससे मैं क्या हर कोई काफी ज्यादा पसंद करेगा कि लोगों की सोच इस दोनों ही टाइम एरा में कितनी ज्यादा बदली थी और लोग कैसे इस न्यू इंडिया में नए नए सपनों के साथ आगे बढ़ रहे थे, जिसमें ये दोनों ही दिग्गज साइंटिस्ट अपने ऑफर के साथ जिस इंडिया को आगे बढ़ाने का पैशन फॉलो करते हैं, उसमें इनका सफर कितना ज्यादा टफ है और किन किन मुश्किलों का सामना इन्हें करना है, ये सीरीज ये सारी की सारी डिटेल्स हमारे सामने काफी अच्छी तरीके से रखती है, लेकिन दो प्रॉब्लम्स के साथ, जो कि इस सीरीज की मेजर डिसअपॉइंटमेंट भी है। बाकी इसके पहले सीजन में हमें टोटल आठ एपिसोड्स देखने मिलते हैं और हर एक एपिसोड्स की लेंथ चालीस से पचास मिनट तक की है, यानी कि ये सीरीज आपका अच्छा खासा टाइम मांगती है, जो अब आपको इस सीरीज पर देना भी चाहिए या नहीं। चलिए उन सारी की सारी स्पॉइलर फ्री डिटेल्स पर आते हैं, जिसमें आगे बढ़ने से पहले बनेगी मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट, जो है इस चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, पहले बात कर लेते हैं इसी पॉइंट पर कि हाँ, आप इस सीरीज को देख सकते हो, भले से ही थोड़ा थोड़ा ही सही, लेकिन देखिएगा जरूर, क्योंकि ये सीरीज जैसे कि मैंने कहा काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करती है, जिसकी आज की तारीख में यूथ से लेकर सभी को जानने की बहुत ज्यादा जरूरत है। हालांकि इस टॉपिक पर पहले ही किसी न किसी तरीके का प्रोजेक्ट बन जाना चाहिए था, बट अनफॉर्चुनेट फिलहाल तो वो चीज बिल्कुल भी नहीं हुई। लेकिन आज की तारीख में ओटीटी के जमाने में ऐसे कंटेंट की जरूरत थी जिसे क्रिएटर ने प्रोवाइड कर कर ये बता दिया है कि इन सारे के सारे टॉपिक्स को बायोपिक के ही नाम पर अच्छी तरीके से बनाकर प्रेजेंट किया जा सकता है, क्योंकि इसमें रियलिज्म बहुत ही ज्यादा कूट कूट कर डाला गया है, यानी कि जबरदस्ती की देशभक्ति आपको इस सीरीज में देखने नहीं मिलती और मास लेवल जैसी कोई भी चीज इस सीरीज में बिल्कुल भी नहीं है, जिस कारण से उनकी नजर में ये शो पूरी तरीके से फ्लॉप है।
जिनसे उन्हें कोसों दूर रहना है। क्योंकि इसके अलावा इस सीरीज की टोन हिंदी के साथ साथ इंग्लिश की है, जिसमें मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि इंडिया का एक ऐसा दौर जो अभी अभी गुलामी से आजाद हुआ है, तो ऐसे टाइम पीरियड में लोग अगेन एजुकेटेड ही इंग्लिश और हिंदी को मिलाकर ही बात करते थे, क्योंकि अगेन ये टाइम ही वैसा था। यानी कि इस टॉपिक को जो ट्रीटमेंट दी गई है वो बिल्कुल ठीक है, भले से ही मास ऑडियंस इससे कनेक्ट क्यों ना करे, लेकिन उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये कहानी उनके समझ के परे है, जिसमें अगर कॉन्स्पिरेसी डाल दी जाए तभी ही उनका इंटरेस्ट ऐसी सीरीज में बनता है, जिसका हिंट हमें इस सीरीज के एंड यानी कि सीजन टू का मिल जाता है, जिसके अगेन कहूंगा मेरे हिसाब से तो कोई भी जरूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी जबरदस्ती का सीजन टू इस सीरीज की जान ही लेगा, क्योंकि अगर ईमानदारी से देखा जाए तो ये सीरीज अपने पहले ही सीजन में इन दोनों ही साइंटिस्ट की स्टोरी को पूरी तरीके से कवर कर सकती थी, बट अनफॉर्चुनेट वैसा हुआ नहीं, जिस पर मैं बस थोड़ी देर में ही आऊंगा, क्योंकि अच्छे पॉइंट की बात चल रही है, जिसमें उस वक्त का डायरेक्शन, सेट डिजाइनिंग से लेकर कॉस्ट्यूम, कैरेक्टर्स के मेकअप और उस समय का टाइम पीरियड भी दिखाना, ये सभी एक बहुत बड़ा चैलेंज है, जिसे क्रिएटर्स ने एक्सेप्ट कर कर हमारे सामने परफेक्शन ही रखी है। क्योंकि अगर बायोपिक बने तो ऐसी ही बननी चाहिए जिसमें डिटेलिंग बहुत ज्यादा मैटर करे। बाकी शो का डायरेक्शन और बीजीएम ठीक ठाक है, बट ऑनेस्टली कहूंगा एडिटिंग बिल्कुल भी नहीं। और यही सीरीज का मेजर ड्रॉबैक है, जिसमें अगर शुरुआत के दो एपिसोड्स को देखा जाए तो वो दोनों ही एपिसोड्स इतने ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जिनमें डिटेलिंग भर भर कर डाली गई है, और ऐसी ही डिटेलिंग आपको लास्ट के तीन एपिसोड में भी देखने के लिए मिल जाती है। यानी सीरीज के तीन एपिसोड्स सिवाय हमारे टाइम को वेस्ट और हिसाब से बहुत ज्यादा बोर करने के अलावा कुछ नहीं करते, जिस पर आपको गुस्सा नहीं, बस उन तीन एपिसोड्स को स्किप करने का मन करता है, जिसे अगर मैं ऑनेस्टली कहूँ तो अगर आप कर भी दो तो भी कहानी में कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि बीच के उन सभी के सभी एपिसोड्स में इन दोनों ही दिग्गज साइंटिस्ट की बेमतलब की लव स्टोरी को घुसेड़ा गया है, जो नो डाउट के बायोपिक में लगती है, लेकिन सीरीज का जो फोकस है उस पर से अगर टॉपिक हट गया तो फिर लोगों का इंटरेस्ट भी सीरीज में बिल्कुल भी नहीं रहता। और ये चीज आप क्या कई सारी ऑडियंस इस सीरीज को देखते वक्त फेस करेगी, क्योंकि सभी लोग इस सीरीज के मेन मटेरियल से कनेक्ट करना चाहते थे और उसी को दिखाकर इसका प्रमोशन भी किया गया है। लेकिन बेमतलब की स्टोरी इस सीरीज को सिवाय लंबा करने के अलावा और कुछ नहीं करती, इसलिए मैंने कहा कि ये सीरीज अपने पहले ही सीजन में अपना पैकअप कर सकती थी, बट अनफॉर्चुनेट अब इसका जबरदस्ती का सीजन टू भी आएगा। और अगर उसकी भी लेंथ दूसरे कैरेक्टर की स्टोरी के साथ ऐसे ही कुछ और डिटेलिंग्स डालने की रही तो फिर उस सीरीज का भी काम तमाम हो जाएगा, क्योंकि ये गलती सीजन वन में कर कर क्रिएटर्स ने अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी दे मारी है, जिस कारण से कई सारी ऑडियंस अगेन इस सीरीज के साथ कनेक्ट नहीं कर पाएगी। लेकिन अगर आप प्रेशर में यानी कि कंटेंट के दबाव में आकर जबरदस्ती का इस सीरीज को अच्छा कहोगे तो फिर वो चीज भी गलत है। इसलिए मैं ऑनेस्टली वही सारी डिटेल आपके सामने रख रहा हूँ जो इस सीरीज को देखते वक्त मैंने फेस की है। और मेकर्स को भी ये चीज अपने दिमाग में डाल लेनी चाहिए कि लोग यहाँ पर अपने पैसे देकर टाइम बर्बाद करने को बिल्कुल भी नहीं बैठे, जो कि एक्चुअल में ये सीरीज अपने उन तीन एपिसोड्स में करती है। इसे छोड़ सीरीज का बाकी सभी पॉइंट्स काफी ज्यादा अच्छा है, जिस पर मैं बात कर चुका हूँ, और इसलिए अब उससे हटकर सीधे आ जाते हैं सीरीज की रेटिंग्स पर, जिनमें अगर मैं बात करूँ इस शो के एक्शन की तो उसके लिए बनते हैं पांच में से आधे स्टार, कॉमेडी के लिए जीरो और ड्रामा के लिए मैं शो को पांच में से साढ़े तीन स्टार की कैटेगरी में रखूंगा। बाकी बात करें सस्पेंस की तो कहानी से लेकर कॉन्स्पिरेसी के बारे में मैंने थोड़ी बहुत रिसर्च कर कर पढ़ा हुआ है, जिस कारण से सीरीज का सस्पेंस सस्पेंस बिल्कुल भी नहीं लगता, लेकिन फिर भी रेटिंग पांच में से एक स्टार की तो बनेगी ही। बाकी बात करें शो के थ्रिल की यानी कि अच्छे गूज़बम्प के मोमेंट्स की, तो उसके लिए ये सीरीज इस कैटेगरी में पाँच में से डेढ़ स्टार तो डिजर्व करेगी ही। और अब बात करें मासेस की, तो मासेस की नजर में इस शो की रेटिंग डी की बनती है। बाकी क्रिटिक्स का प्यार तो इस सीरीज को मिल ही रहा है। इट मीन्स कि उनके नजर में इस शो की रेटिंग बी प्लस की है, जिनसे हटकर मैं इस सीरीज को बी की कैटेगरी में रखूंगा, जो कि हाँ डिसअपॉइंट करता है, लेकिन फिर भी जो सच है वही डिटेल मैंने आपको दी है। और इस रेटिंग से ये सीरीज आपकी भी नजर में वन टाइम वॉच बनेगी मेरे हिसाब से, जिस पर अब आपकी क्या राय है उस बारे में मुझे कमेंट कर जरूर बताइएगा। क्योंकि अब वक्त है वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे थे movies talk show channel, जिसे अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। बाकी अब मैं मिलता हूँ जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में किसी और फिल्म या फिर किसी और सीरीज के टॉपिक पर बात करते हुए। तब तक के लिए आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को भी इंजॉय कीजिए। Till then bye.